Microsoft PowerPoint presentation course के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं PowerPoint effective presentation के इम्पोर्टेंस क्या है। जब आप Presentation बनाते हैं तब कुछ इम्पोर्टेंट पॉइंट जो कि आपको Presentation बनाते समय ध्यान रखने से इफेक्टिव Presentation से आपकी जो ऑडियंस होगी वो अट्रैक्ट होगी और आपकी बातों को ध्यान से सुनेगी। अदरवाइज बोरिंग Presentation से आपकी ऑडियंस डिस्ट्रैक्ट होगी। ऐसा कभी आपके साथ ना हो, आपकी ऑडियंस इम्प्रेस हो, अट्रैक्ट हो, डिस्ट्रैक्ट ना हो। इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर से दबा दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं और सीखते हैं। तो यहाँ पर मैंने PowerPoint में एक Presentation का यूज किया है जिसकी हेल्प से हम आपको सिखाने वाले हैं कि आप effective presentation के इम्पोर्टेंस में क्या-क्या उसमें चेंजेस कर सकते हैं जिससे आपकी Presentation इफेक्टिव बने। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ हमने इस तरीके का एक Presentation रेडी किया हुआ है और इसमें PowerPoint Presentation के इम्पोर्टेंस के बारे में समझेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि effective presentation की इम्पोर्टेंस है क्या। तो इम्पोर्टेंस effective presentation इसलिए इम्पोर्टेंट है कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल जो होगी वो इससे इन्हेंस हो जाती है और आपकी आइडियाज़ और इन्फॉर्मेशंस ऑडियंस को अच्छे से समझ में आते हैं। और यहाँ पर कुछ ऐसे रीजन्स भी होते हैं जो कि आपको effective presentation में ध्यान रखने से ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप effective presentation जब बना रहे होते हैं उसमें इन बातों का ध्यान रखने से आपकी Presentation इफेक्टिव बनेगी, आपकी ऑडियंस आपसे इम्प्रेस होगी, अट्रैक्ट होगी। सो चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट पे। तो इससे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होते हैं कि जब आप Presentation बना रहे होते हैं उसमें ध्यान रखना चाहिए। और इसके फ़ायदे क्या क्या हैं, तो ये आपको अपने ऑडियंस से ऑडियंस से कांटेक्ट करने में मदद करता है और उस उनकी बातों को और वो आपकी बातों को समझने के लिए अच्छे से इन्हेंस करता है उसको भी, और एक प्रोफेशनल इम्प्रेशन बनाता है। बिल्कुल effective presentation उसमें इम्प्रेसिव लगता है बिल्कुल। और ये आपका समय भी बचाता है, लाइक आपकी आपकी जो कम्युनिकेशन स्किल होगी उसमें इम्प्रूवमेंट करता है। तो इसके फर्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं जो कि आपको ऑडियंस से इंगेज करने में हेल्प करती है। तो ये आपको PowerPoint में हेल्प करती है कि आप कि, किसी भी चीज़ को मेंटेन करें अटेंशन, और आपको जब Presentation के बारे में आप किसी को एक्सप्लेन कर रहे हैं, उस समय आप अपनी ऑडियंस से आई कांटेक्ट में रहें। इससे क्या होगा कि आपकी ऑडियंस का अटेंशन आपकी तरफ रहेगा और ये चीज़ इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जिससे कि आपकी ऑडियंस डिस्ट्रैक्ट ना हो, डिसएंगेज ना हो। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। अभी नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। तो ये आपको समझने की स्किल को इम्प्रूव करता है, इन्हेंस करता है। तो इसमें आपको विजुअल्स के थ्रू और स्लाइड्स को ट्रांजिशन एंड एनिमेशन के थ्रू ऐसे डिज़ाइन करना चाहिए। ग्राफ्स, इमेजेस एंड विजुअल्स जैसे बहुत सारे एलिमेंट्स का यूज करके अपने Presentation को प्रेजेंट करना है, जिससे आपकी ऑडियंस को जो आप इंफॉर्मेशन देना चाहते हैं वो इन्फॉर्मेशन अच्छे से मिले और उन तक आपकी हर बातें अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट हो सकें। नेक्स्ट पॉइंट, जब आप एक प्रोफेशनल Presentation बनाते हो तो उसमें आपको अपना इम्प्रेशन बनाना है कि आप Presentation के बारे में अपने ऑडियंस को समझा रहे हैं, तो उस समय आपका इम्प्रेशन रहना चाहिए ताकि आपका जो Presentation हो वो प्रोफेशनल लगे। और यही चीज़ आपको हेल्प करती है अपने ऑडियंस से आई कांटेक्ट में रहने की। और जैसे आप बिजनेस के लिए कुछ भी Presentation बना रहे हो तो इसमें भी बहुत ज़्यादा इसको इसका रोल बहुत इम्पोर्टेंट होता है। और आप जब इसको पोटेंशियली किसी क्लाइंट से या फिर अपने पार्टनर को दिखाते हैं तो वो भी इससे बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होता है, अट्रैक्ट होता है और इससे आपको बिजनेस में भी बहुत ही प्रॉफिट होता है। अदरवाइज़ बोरिंग प्रोजेक्ट बनाने से आपके बिजनेस में लॉस होता है। जो भी आपके क्लाइंट्स रहेंगे या फिर पार्टनर्स रहेंगे वो आपसे डिस्ट्रैक्ट होंगे, तो ये आपके बिजनेस के लिए बहुत ही हार्मफुल है। And last point, effective presentation आपका आपका टाइम सेव करता है, जिससे कि आपकी effective Presentation इफेक्टिव रहेगी तो उससे लोगों को उसको समझने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा और आपको भी उसको समझाने में ज़्यादा समय वेस्ट नहीं करना होगा, जिससे आप विजुअल्स, इमेजेस एंड ग्राफ्स का यूज करके उनको इस चीज़ को बता सकते हो। उससे आपकी ऑडियंस जल्दी इसको अंडरस्टैंड करेगी और ये कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट करती है और अपने क्लाइंट को और पार्टनर्स को कन्विंस करती है ताकि वो आपके साथ वर्क करें। और ये बिजनेस में भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये आपको बहुत जगह पर यूज हो सकता है, जैसे बिजनेस मीटिंग और और एकेडमिक Presentation में इन सभी का बहुत ज़्यादा यूज होता है। तो दोस्तों यही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आप Presentation बनाते उस समय ध्यान रखें और इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए कुछ ऐसा इसमें Presentation में विजुअल्स लाएँ, इमेजेस लाएँ या फिर ग्राफ्स लाएँ, जिससे आपकी Presentation इफेक्टिव लगे और आपकी ऑडियंस और क्लाइंट्स जो होगी वो इससे इम्प्रेस हो जाए, ताकि वो आपके साथ आपके बिजनेस में वर्क करे और आपके बिजनेस को बहुत ज़्यादा लो लेवल से हाई लेवल तक लेकर जाए। तो इन्हीं बातों का ध्यान रखते हुए आपको Presentation बनाना और आपकी माइंड में हमेशा क्रिएटिविटी रहनी चाहिए कि आपको कुछ इस तरीके का इसमें डिज़ाइन यहाँ पे करना होगा। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप अपने Presentation में क्या चीज़ इंक्लूड करते हो या फिर किस तरीके से अपने क्लाइंट्स को समझाते हो। अगर आप अपने क्लाइंट्स और पार्टनर के साथ बिल्कुल मतलब आई कांटेक्ट में अगर रहते हैं तो उस समय भी उन पर ज़्यादा इंप्रेशन बनता है। ठीक है, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और यहाँ पर भी एक और मेन बात, जब आप इसको बनाते हो तो उसमें अपनी, जब आप कुछ भी बात करते हो तो आप अपनी Presentation के ऊपर आपको नहीं देखना है कि आपने Presentation के अंदर लिखा क्या है, आपको उस पर ध्यान नहीं देना है। वो आप अपने हिसाब से समझाओ, अपनी लैंग्वेज में समझाओ, जिससे आपकी ऑडियंस ज़्यादा इम्प्रेस हो सके। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू एंड अभी तक आपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे और बेल आइकन को भी ज़रूर से दबा दीजिएगा, जिससे हमारी हर लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट आपको सबसे पहले मिले और आप उसका यूज कर पाएँ। तो दोस्तों thank you and keep learning.